नमस्कार दोस्तों फिर से मैंने चैनल सबी लोकुन को स्वागत है आज आप लोकुन को बताना चाहता हूँ करदपूर की इतियास मंदीर में से एक मंदीर करगेश्वर मंदीर इस मंदीर का बारे में मिली जानकारी के इसाब से ये हिंदू द्वारा पूजा जाने वाली एक पविस्त्र स्थान है जहां भगवान शिव की आरादना किया जा रहा है ये मंदीर करगपूर रेल्वे स्टेशन से महस दो किलियो मेटर दूरी पर है मंदीर की मुख्य द्वार पूर्व दिशा की और है मंदीर की निर्मान में लेतिक पत्थर का इस्तमाल किया गया करके जो 400 साल पहले पना गया करके बोल रहे हैं और खरकपूर की पुराने में से एक शंकर मंदीर ये है पहले खरकपूर एक गना जंगल हुआ करता था जो साथनी जन जाती का वास्त था ऐसा माना जाता है कि खरकपूर नाम भी इस मंदिर से ही आया है इस से पहले इस मंदिर जगा को पहले हिजली नाम से जाना जाता था मंदिर की निर्मान की बात करे तो ये एक सब्त रत शिकर है यानि एक रत जिनके दोनों तरफ साथ साथ पईये बना गया है और सामने की धाचा जगन मोहन काल को तर्शाता है माना जाता है कि मंदिर की इतियास महा बारत काल से चुड़ा है कहां जाता है कि वनवास के द्वारा पांडवों ने यहीं आकर कुछ दिने के लिए आश्रई लिया था इस मंदिर के प्रैंगन में बकासूर का दान संसकान किया गया था बकासूर एक राचस है जो इंशानों को खाता था इस मंदिर को 2010 में पुनर निर्मान किया गया है इस मंदिर में हर सोंबार शंकर बगवान के पूजा किया जाता है विशिष्ट करके साल में एक बार यानि शिवरात्री के दिन विशिष्ट पूजा किया जाता है दोस्तो यहीं नहीं और कुछ मंदिरों के बारे में मैं बताना चाहता हूँ आपको अगर इसके बारे में अच्छा लगा तो आप नीचे जरूर पॉमेंट करिएगा और नेक्स्ट वीडियो आने दलग थोड़ा इंतजार करिएगा धन्यवाद दोस्तो खाता है मार यह कर दो लाझी है आकि कर दो अश्षा है वो लिगज लगाड़ा झालतoure हुदा पालत足 पी निया भॉदिए și पाल गॉदि loan माल हुदाओ हुदे मेर कन хоч बर्लोच नाल'T पी जिसो क्यों पालते तोмы और बजयी पीड़ झाल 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 झाल